आज की बीडियो में हम बात करने वाले हैं ब्रह्मचर उमन अट्रैक्शन के बारे में तो सबसे पहली बात मैं आपको जो बता देना चाहता हूँ अगर आप ब्रह्मचर का पालन इसलिए कर रहे हो कि मुझे उमन अट्रैक्शन होगा तो आप बिल्कुल भी गलत हो आप लंबे समय तक ब्रह्मचर का पालन कभी नहीं कर सकते और वैसे भी कोई फैदा आपको होने वाला नहीं है ब्रह्मचर का पालन आप इसलिए करो ताकि आप अपने आपको बहतर बना सको तो चलिए हम इस वीडियो में आज उमान अट्रेक्शन के बारे में बात करने वाले है वीडियो को आप लोग लास तक जरूर देखिएगा अगर कोई बंदा ब्रह्मचर का पालन करता है उसके अंदर बहुत सारे बदलावाते हैं अगर वा लंबे समय तक ब्रह्मचर का पालन कर रहा है तो उसका confidence बहुत जाता बढ़ जाता है आप सभी को ब्रह्मचर के फैदे के बारे में अच्छे से पता होगा कि क्या क्या फैदे होते हैं और अगर कोई व्यंदा है उसका hair fall हो रहा है तो hair fall बंद होने लगता है चैरे पे एक तेज होता है एक चमक होता है तो सिंपल सी बात है अगर आप अच्छे दिखोगे हैंडसम दिखोगे तो आपको भाई कोई भी देखेगा तो आपकी तरफ अट्रेक्ट जरूर होगा तो ये तो सिंपल सी बात है तो अगर आप 100 दिन तक अच्छे से ब्रमचर का पालन कर लेते हो तो आपकी एनरजी पुरी हाई हो जाती है और आपके चैरे पे चमक भी आयाता है तो इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा जब आप ब्रमचर का पालन करोगे तब आप सबसे अलग होगे आपकी सोंच सबसे अलग होगी आपका दिमाग एक अलग ही लेवल पे काम करेगा आपका दिमाग तेज होने लएगा और मैंने आपको बताया इसलिए आपको पालन करना चाहिए क्योंकि आपको अपने आपको बहतर जानना है आपको अपने आपको पाचानना है कि अखिर आप कौन हो आपको लाइब में क्या करना चाहिए इसलिए नहीं कि आपको उमेन अट्रेक्शन मिलेगा ये बिल्कुल गलत है और आपको एक बात का ध्यान रखना है जब आप ब्रह्मचर का पालन करते हो आपको किसी भी उमेन के बारे में निगेटिव नहीं सोचना है आपको पोजटिव रहना है कोई भी निगेटिव ख्याल आता है उसको आप पुरी तरह से निकाली दो वन्ना इससे आपका नुक्सान हो सकता है जब आप meditation करोगे ब्रह्मचर का अच्छे से पालन करोगे इमंदारी से पालन करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा फैदा होगा आपको अपने भीतर जाना है अपने भीतर जाके आपको अपने आपको पैचानना है आप अपने body को ज़्यादा मत मत दो एक दिन सब खत्म होन अंगिनत फैदय होते हैं लें किसी को परमचर के फैदय के बारे में अच्छे से नहीं बता होता है आप जब फॉलो करोगे तो धीरे धीरे आपको benefit होने लगेंगे अर एक तरह का benefit आपको होगा बस आप अच्छे से ब्रहमचर के नियम का पालन करो इमंदारी से पालन करो मौर्निंग में चार बज़े आप उठ सकते हो मेरिटेशन आपको करना होता है एकसरसाइस करना होता है तभी आपको फैदे होंगे तिया ही सब है भाई, रूल्स आपको तो मैंने बताया ही है और जो लोग सोचते हूं मैं अट्रेक्शन के बारे में उन लोगों को इसके बारे में अभी नहीं सोचना चाहिए क्योंकि आप भाई अपने आपको पायचानो ना कि इन सब चीजों पर आप ठ्यान दो तो आसा करता हूं कि आप लोग अच्छे से समझ गया होगे